You are watching FNI News.
मैं बताना चाहता हूं कि 1 नवंबर 2020 को दुर्गेश पाठक ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहा कि 2100 करोड़ रुपए का हाउस टैक्स इकट्ठा होना चाहिए और भाजपा जो है शासित निगम निगम 1400 करोड़ इकट्ठा नहीं करती, सात सौ करोड़ केवल इकट्ठा करती है और उसको खा जाते हैं निगम पार्षद। इसी प्रकार से जब हम धरने पर बैठे थे केजरीवाल जी के निवास पर, उस वक्त भी इनके पास कहने को कुछ नहीं था, तो इन्होंने एक झूठा मुद्दा बनाया, ढाई हजार करोड़ रुपए का घोटाला भाजपा शासित निगम ने किया है, जो दक्षिणी नगर निगम से उत्तरी दिल्ली नगर निगम को लेना था। इस पर हमने ये बताया कि 2013 के अंदर जब ट्राइफर्केशन हुआ था, उस वक्त दिल्ली कैबिनेट का एक ऑर्डर था कि केवल साउथ एमसीडी से north MCD administrative charges, electricity charges, security charges, water charges के अलावा और मेंटेनेंस चार्जेस के अलावा साउथ से कुछ नहीं लेगी। तो इस जब ये सब तय हो गया और कैबिनेट का डिसीजन आ गया, तो इसके बाद भी जो है आम आदमी पार्टी के सभी पदाधिकारियों ने आरोप लगाए। पहले सत्येंद्र जैन आए, उनके मंत्री हैं, उन्होंने कहा जी ये ढाई हज़ार करोड़ का घोटाला है, इसकी हम इंक्वायरी बिठा रहे हैं। फिर उसके बाद आतिशी मरलेना जो उनकी विधायक हैं वो आई, उन्होंने कहा जी ये ढाई हज़ार करोड़ रुपए का घोटाला नॉर्थ एमसीडी के अंदर हुआ है। और फिर सौरभ भारद्वाज जो एमएलए हैं और दुर्गेश पाठक, इन सब लोगों ने और राघव चड्ढा जी ने, इन सब ने एक आरोप लगाए। तो उस आरोपों के आधार पर हम लोग जो है कोर्ट के अंदर गए और उसमें छैल बिहारी गोस्वामी जो कि हमारे स्थायी समिति के अध्यक्ष हैं, उनके माध्यम से हमने एक केस फाइल किया जिसके अंदर मैं भी एक विटनेस हूँ। तो हमने वो केस फाइल करके कोर्ट के अंदर ये आरोप लगाए, ये कहा कि ये मानहानि इन्होंने की है, जबकि इनके पास इन सब कामों के कोई तथ्य नहीं है, ये केवल झूठे आरोप लगा कर भाग गए हैं। तो माननीय कोर्ट ने हमारी सब बातों को सुना, हम सब के बयान दर्ज हुए हैं। उन बयान दर्ज होने के आधार पर कल कोर्ट ने जो है दिल्ली सरकार के मंत्री श्री सत्येंद्र जैन और उसके बाद आतिशी मरलेना, सौरभ भारद्वाज और राघव चड्ढा जो कि उनके विधायक हैं, और उसके साथ साथ दुर्गेश पाठक जो कि उनके प्रवक्ता हैं, जो प्रत्येक दिन झूठी प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं सभी लोग, तो इनको कल समन किया है कोर्ट ने और इनको 14 मार्च को कोर्ट में अपीयर होने के लिए कहा है। और जब ये आपराधिक मामला है तो इसके अंदर इनको जाके बेल भी लेनी पड़ेगी और कोर्ट में जाके अपना पक्ष भी प्रस्तुत करना पड़ेगा।